हेलो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है how to automate WhatsApp marketing for lead generation company. तो एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरी लीड जनरेशन की एक कंपनी है और अपनी इसी कंपनी को प्रमोट करने के लिए, मार्केट करने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है फेसबुक का। मैंने फेसबुक पे अपनी इस कंपनी का एक पेज क्रिएट करके रखा है और इसी पेज पे मैंने एक लीड एड रन किया है। अब जब भी मुझे Facebook Lead Ads से कोई नई लीड रिसीव होती है मेरी इस कंपनी के लिए, तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को मैं एक WhatsApp मैसेज भेजना चाहता हूं और इसके लिए मैं यहां पे यूज कर रहा हूं WhatsApp क्लाउड एपीआई का। अब ये जो पूरी प्रोसेस है इसको हम ऑटोमेट कर देंगे Pabbly Connect की मदद से। Facebook Lead Ads और WhatsApp क्लाउड एपीआई के बीच में कनेक्शन, एक integration बना के। इसका मतलब जब भी आपको फेसबुक से कोई नई लीड रिसीव होगी आपकी कंपनी के लिए, तो ऑटोमेटिकली वो सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज चले जाएगा WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से। तो आप कैसे बना सकते हैं उस पूरे ऑटोमेशन को, कैसे कनेक्ट कर सकते हैं इन दोनों एप्लीकेशंस को, आइए देखते हैं मेरी स्क्रीन पे। तो चलिए दोस्तों, बनाते हैं कैसा ऑटोमेशन Facebook Lead Ads और WhatsApp क्लाउड एपीआई के बीच में कि जैसे फेसबुक से कोई नई लीड आपको रिसीव होती है आपकी कंपनी, आपके बिजनेस के लिए, तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को आप एक WhatsApp मैसेज भेज सकते हैं WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से। और ये पूरी प्रोसेस हम ऑटोमेट करेंगे Pabbly Connect की मदद से, Facebook Lead Ads और WhatsApp क्लाउड एपीआई के बीच में कनेक्शन बना के। तो चलते हैं न्यू टैब पे। आप देख सकते हैं यह है Pabbly का लैंडिंग पेज। Pabbly एक बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग सॉफ्टवेयर है जहां आप मल्टीपल एप्लीकेशंस को एक दूसरे से कनेक्ट या इंटीग्रेट कर सकते हैं। अगर आप एक नए यूजर हैं तो जाइए साइन अप फॉर फ्री पे, जहां आपको हर महीने मिलेंगे 100 फ्री टास्क ऐसे ऑटोमेशन क्रिएट करने के लिए। अगर आप एक एग्जिस्टिंग यूजर हैं तो सिंपली आपको क्लिक करना है साइन इन पे। साइन इन पे क्लिक करते ही आपके सामने ओपन होंगी Pabbly की ये पांच मेन एप्लीकेशंस। आज हमको यूज करना है Pabbly Connect का, तो क्लिक करेंगे हम एक्सेस नाउ पे। एक्सेस नाउ पे क्लिक करते ही अब आपके सामने ओपन होगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे आने के बाद आपको जाना राइट हैंड साइड पे, क्लिक करना है इस ब्लू बटन पे और एक नया वर्कफ्लो आपको यहाँ पे सेटअप करना है। वर्कफ्लो में हम दोनों एप्लीकेशंस को एक दूसरे से यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो क्लिक करना आपको क्रिएट वर्कफ्लो के बटन पे। जैसे आप क्रिएट वर्कफ्लो के बटन पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक डायलॉग बॉक्स अपीयर होगा जहां आपको इस वर्कफ्लो को एक नाम देना है। तो मान लीजिए मैं इसे नाम देता हूं automate WhatsApp marketing for lead generation companies. आप अपने रिक्वायरमेंट के हिसाब से इसे कोई और भी नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको चूज करना है वो पर्टिकुलर फोल्डर जिसमें आप ये नया वर्कफ्लो बनाना चाहते हैं। फोल्डर चूज करने के बाद क्लिक करना आपको क्रिएट पे, और जैसे आप क्रिएट पे क्लिक करेंगे अब आपके सामने ओपन हो जाएंगे ये दो इंपॉर्टेंट बॉक्सेस जिनको हम कहते हैं ट्रिगर एंड एक्शन। बेसिकली जो पूरा ऑटोमेशन आज हम बनाने वाले हैं इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में, वो बेस्ड होते हैं इन दोनों प्रिंसिपल्स या कॉन्सेप्ट्स पे।
इनकी डेफिनेशन की बात करें तो ट्रिगर कहता है व्हेन दिस हैपन्स, मतलब जब ऐसा हो, तो एक्शन कहता है डू दिस, मतलब ऐसा कर दो। अभी ट्रिगर और एक्शन को और अच्छे से समझने के लिए सबसे पहले मैं आपको समझाता हूं कि आज का मेरा ऑब्जेक्टिव क्या है, मतलब आज मैं क्या करना चाहता हूं। एक एग्जांपल देखिए, मैं आपको ये पूरी स्टेप समझाता हूं। अब एग्जांपल के लिए मान लीजिए कि मेरी लीड जनरेशन की एक कंपनी, मैं कंपनी रन करता हूं और अपनी इसी कंपनी को प्रमोट करने के लिए और ज़्यादा मार्केट करने के लिए, पब्लिक तक पहुंचाने के लिए मैंने इस्तेमाल किया है फेसबुक का। मैंने फेसबुक पे अपना एक पेज क्रिएट करके रखा अपनी कंपनी का, जिसका नाम मैंने दिया है क्राफ्ट लीड्स, और इसी पेज पे मैंने एक लीड एड भी रन किया है। अब जब भी फेसबुक पे कोई कस्टमर मेरा पेज देखेगा, मेरा फॉर्म देखेगा और वो फॉर्म को फिल करेगा तो एक नई लीड मुझे मिलेगी, एक नई लीड जनरेट होगी। अब जैसे ही नई लीड जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को मैं एक WhatsApp मैसेज भेजना चाहता हूं। तो देखिए जो मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Facebook lead ads. Facebook lead ads पे जैसे ही कोई नई लीड जनरेट होगी मेरे पेज के लिए और मेरे फॉर्म के लिए, तो ऑटोमेटिकली जो ऑटोमेशन मैं बना रहा हूं, जो वर्कफ्लो मैं बना रहा हूं Pabbly Connect पे, ये ट्रिगर हो जाएगा और फिर WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से सेम लीड को एक मैसेज रिसीव हो जाएगा उनके WhatsApp नंबर पे, और वो मैसेज में आप कुछ भी वहां पे टाइप कर सकते हैं कि आपकी लीड हमें रिसीव हो चुकी है और हम आपसे जल्द से जल्द यहाँ पे कनेक्ट होंगे। आप किसी भी तरह का एक मैसेज ड्राफ्ट कर सकते हैं। तो इसमें जो मेरी ट्रिगर एप्लीकेशन होगी वो होगी Facebook Lead Ads. तो सबसे पहले यहाँ पे मैं चूज करूंगा अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन जो कि होगी Facebook lead ads. Trigger event मेरा होगा न्यू लीड इंस्टेंट। इसका मतलब फेसबुक पे जैसे ही मुझे कोई नई लीड मिलेगी इंस्टेंटली जो मेरा वर्कफ्लो है वो ट्रिगर होगा और एक्शन एप्लीकेशन मतलब WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से हम क्या कर रहे हैं, सेम लीड को हम एक WhatsApp मैसेज भेज रहे हैं। तो एक्शन एप्लीकेशन मेरी होगी WhatsApp क्लाउड एपीआई और एक्शन इवेंट मेरा होगा सेंड टेम्पलेट मैसेज। अब देखिए WhatsApp क्लाउड एपीआई और Facebook Lead Ads, इन दोनों के बीच में कोई भी डायरेक्ट कनेक्शन नहीं है, इसलिए यह वर्कफ्लो यहाँ पे मैं सेटअप करके आपको दिखा रहा हूं। अब इसके बाद हमको क्या करना है, नेक्स्ट स्टेप में हमको हमारे दोनों अकाउंट को कनेक्ट करना है Pabbly Connect से। तो सबसे पहले फेसबुक का अकाउंट मैं यहाँ पे कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, ताकि जैसे ही वहां पे कोई नई लीड हमको रिसीव हो हमारे पेज के लिए तो ऑटोमेटिकली वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect अपने पास यहाँ पे कैप्चर कर लेगा और फिर एक्शन स्टेप यहाँ पे काम करने लग जाएगी और सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज चली जाएगा उनके नंबर पे। तो क्लिक करते हैं हम कनेक्ट पे और फेसबुक का अकाउंट यहाँ पे मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से। तो जाना आपको ऐड न्यू कनेक्शन पे। ऐड न्यू कनेक्शन पे जाने के बाद आपको क्लिक करना है connect with Facebook lead ads पे। अब देखिए मेरा अकाउंट ऑलरेडी लॉग्ड इन है न्यू टैब पे, तो जो हमारा ऑथराइजेशन है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे ऑथराइज हो जाएगा और Pabbly Connect और Facebook Lead Ads दोनों यहाँ पे कनेक्ट हो जाएंगे एक दूसरे से। और देखिए हमारा ऑथराइजेशन यहाँ पे सक्सेसफुल हो चुका है। इसका मतलब फेसबुक का अकाउंट आप देख सकते हैं मेरा कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से।
अब अकाउंट कनेक्ट होने के बाद जितने भी पेजेस आपने क्रिएट करे अपने फेसबुक के अकाउंट पे, वो सारे पेजेस आपको यहाँ पे दिख रहे होंगे। अब आपको वो पेज यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिस पे आपने लीड एड रन किया है। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है क्राफ्ट लीड्स। तो मैं जाऊंगा Pabbly Connect पे, चूज करूंगा अपना पेज क्राफ्ट लीड्स और इस पेज पे जितने भी लीड फॉर्म मैंने क्रिएट करके रखे हैं वो सारे लीड फॉर्म अभी आपको यहाँ पे दिखने लग जाएंगे जैसे मेरा यह पेज कनेक्ट होगा Pabbly Connect से। और देखिए हमारा ये पेज कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। अब इसमें मैंने जो भी लीड फॉर्म्स बनाए हैं वो लीड फॉर्म्स आपको नीचे यहाँ पे दिखने लग जाएंगे लीड जेन फॉर्म पे। तो क्लिक करते हैं हम इसका ड्रॉप डाउन पे और देखिए मैंने यहाँ पे दो फॉर्म्स क्रिएट करके रखे हैं, एक का नाम है न्यू फॉर्म और एक का नाम है लीड जनरेशन फॉर्म। अब इनमें से आपको वो फॉर्म यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसका रिस्पॉन्स आप कैप्चर करना चाहते हैं Pabbly Connect के पास। मतलब वो फॉर्म जैसे कोई पर्सन फिल करे और एक नई लीड जनरेट हो तो ऑटोमेटिकली आप चाहते हैं कि आपका वर्कफ्लो ट्रिगर हो जाए, तो वही फॉर्म आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना है। आप चाहें तो ये वाला ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं, ऑल लीड जेन फॉर्म्स वाला ऑप्शन। इससे क्या होगा, अगर आपने इसको चूज किया तो आपने अगर मल्टीपल फॉर्म्स क्रिएट करके रखे अपने फेसबुक के पेज पे, तो आप किसी भी पेज से कोई नई लीड जनरेट होगी तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। इंडिविजुअली किसी एक फॉर्म को आपको चूज करना है तो वो भी आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो मान लीजिए मेरे फॉर्म का नेम है लीड जनरेशन फॉर्म और पेज का नेम है क्राफ्ट लीड्स। देखिए दोनों को मैंने यहाँ पे सिलेक्ट कर लिया। अब मैं क्लिक करूंगा save and send test request की बटन पे, तो आप देखेंगे Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग जाएगा। देखिए Pabbly Connect यहाँ पे वेबहुक रिस्पॉन्स का वेट करने लग गया है और नोट में हमको बोला है कि जैसे आप save and send test request के बटन पे क्लिक करेंगे, इसके बाद आपको एक टेस्ट सबमिशन करके देखना है, एक टेस्ट लीड जनरेट करके देखनी है। फिर हम चेक करेंगे कि क्या वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर पा रहा है या नहीं। और टेस्ट लीड हम जनरेट करेंगे मेटा फॉर डेवलपर्स पे जाके लीड एड्स टेस्टिंग टूल की मदद से। अब देखिए यहाँ पे मैं रियल टाइम में रन नहीं कर रहा हूँ ये ऐड, इसलिए मुझे यहाँ पे एक टेस्ट लीड जनरेट करनी पड़ रही है आपको दिखाने के लिए, आपको समझाने के लिए। जब आप रियल टाइम में इस वर्कफ्लो का यूज करेंगे और एक नया पेज क्रिएट करेंगे, एक नया लीड फॉर्म बनाएंगे, तो ऑटोमेटिकली वो लीड की डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर कर लेगा। जैसे ही उस फॉर्म पे कोई नया सबमिशन होगा, मतलब एक नई लीड जनरेट होगी। तो अभी टेस्ट लीड जनरेट करने के लिए हम चलते हैं मेटा फॉर डेवलपर्स पे और इसके बाद आपको क्लिक करना है माय एप्लीकेशंस पे। माय एप्लीकेशंस पे क्लिक करने के बाद आपको जाना है टूल्स पे, फिर आपको जाना है lead ads RTO debug tool पे। तो देखिए लीड एड्स टेस्टिंग टूल हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है। वही पेज हमको यहाँ पे सिलेक्ट करना है जिसके लिए हम एक नई लीड जनरेट करने वाले हैं। तो देखिए जो मेरे पेज का नेम है उसका नाम है क्राफ्ट लीड्स और जो मेरे फॉर्म का नेम है उसका नाम है लीड जनरेशन फॉर्म। अब जैसे मैं प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करूंगा तो फॉर्म आपके सामने यहाँ पे ओपन हो जाएगा और उस फॉर्म को जैसे मैं फिल करके सबमिट पे क्लिक करूंगा तो एक नई लीड जनरेट होगी हमारे इस पेज के लिए और डिटेल्स Pabbly Connect यहाँ पे कैप्चर ऑटोमेटिकली अपने पास कर लेगा। तो क्लिक करते हैं हम प्रीव्यू फॉर्म पे।
और देखिए प्रीव्यू फॉर्म पे क्लिक करते ही फॉर्म हमारे सामने यहाँ पे ओपन हो चुका है। यहाँ पे लिखा है फिल ऑल द डिटेल्स। तो मान लीजिए लीड का फर्स्ट नेम मैंने दिया डेमो, लास्ट नेम यूजर, यह है लीड की mail ID demo at the rate Pebblytudes dot com और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। एक डमी कॉन्टैक्ट नंबर मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया है। इसी कॉन्टैक्ट नंबर का यहाँ पे सबसे ज़्यादा इस्तेमाल होने वाला है हमारे वर्कफ्लो में, क्योंकि इसी नंबर पे हम उन्हें एक WhatsApp मैसेज भेजेंगे। तो क्लिक करना आपको नेक्स्ट पे, इसके बाद आपको क्लिक करना है सबमिट पे। और देखिए यहाँ पे क्या लिखा आ रहा है, your test lead has been sent. इसका मतलब एक नई लीड यहाँ पे जनरेट हो चुकी है और क्योंकि ये पेज और फॉर्म को मैं कनेक्ट कर चुका हूँ Pabbly Connect से, तो इसकी डिटेल्स ऑटोमेटिकली कैप्चर हो चुकी होंगी Pabbly Connect के पास। तो चलता है Pabbly Connect पे और देखिए आपके सामने यहाँ पे हमको वेबहुक रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। तो ये है लीड का फर्स्ट नेम डेमो, ये है लीड का लास्ट नेम यूजर, ये है लीड की mail ID demo at the rate Pebblytudes dot com और ये है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। आप देख सकते हैं सारी इंफॉर्मेशन यहाँ पे कैप्चर हो चुकी है Pabbly Connect के पास। इसका मतलब जो हमारा फर्स्ट स्टेप ऑफ integration है वो सही से काम कर रहा है। हमने फेसबुक के अकाउंट को सक्सेसफुली कनेक्ट कर दिया Pabbly Connect से। अब जैसे आपको कोई नई लीड रिसीव होगी लीड जनरेशन कंपनी के लिए, तो ऑटोमेटिकली उसकी डिटेल्स कैप्चर होंगी Pabbly Connect के पास। अब सेम लीड को हम एक WhatsApp मैसेज भेजने वाले हैं, तो WhatsApp मैसेज हम भेजेंगे WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से। तो इसका जो आप अकाउंट है वो मैं कनेक्ट करूंगा Pabbly Connect से, तो क्लिक करना है आपको कनेक्ट पे। इसके बाद आपको जाना है ऐड न्यू कनेक्शन पे। ऐड न्यू कनेक्शन पे जाते ही आपसे पूछेगा टोकन, फोन नंबर आईडी और WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी। अब देखिए मेरा अकाउंट ऑलरेडी मैंने लॉगिन करके रखा है न्यू टैब पे WhatsApp क्लाउड एपीआई का, ये मैंने पहले ही सेटअप करके रखा है। तो मैं आपको लेके चलता हूँ अपने WhatsApp क्लाउड एपीआई के अकाउंट पे और देखिए ये है मेरा WhatsApp क्लाउड एपीआई का अकाउंट, ये है मेरा टोकन। आप देख सकते हैं एपीआई सेटअप पे आप जैसे आएंगे तो ये आपको टोकन दिख रहा होगा, ये टोकन आपको कॉपी करना है, जाना है Pabbly Connect पे, वहां पे करना है पेस्ट। फिर ये है हमारी फोन नंबर आईडी, तो इसको भी आपको कॉपी करना है, और ये हमारी WhatsApp बिजनेस अकाउंट आईडी, ये तीनों चीज आपको कॉपी करना है, जाना है Pabbly Connect पे, यहाँ पे इसको करना है पेस्ट। और जैसे आप सेव पे क्लिक करेंगे तो आपका जो WhatsApp क्लाउड एपीआई का अकाउंट है वो कनेक्ट हो जाएगा Pabbly Connect से। अब ये स्टेप मैं पहले ही कर चुका हूं, तो क्लिक करूंगा मैं सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन पे, क्लिक करूंगा मैं सेव पे, तो देखिए जो मेरा क्लाउड एपीआई का अकाउंट है वो कनेक्ट हो चुका है Pabbly Connect से। और देखिए मेरा अकाउंट कनेक्ट होने के बाद जैसे ही मैंने रिफ्रेश पे क्लिक किया है, टेम्पलेट नेम ऑटोमेटिकली हमारे सिस्टम ने यहाँ पे डिटेक्ट कर लिया है। तो टेम्पलेट का हमारी नेम है लीड जनरेशन। अभी टेम्पलेट क्या होती है? टेम्पलेट होते हैं प्री रिटर्न मैसेज जो मैंने पहले टाइप करके रखा है अपने WhatsApp क्लाउड एपीआई के अकाउंट पे, उनको कस्टमाइज करके हम हमारे कस्टमर को एक नया WhatsApp मैसेज भेज सकते हैं। मतलब टेम्पलेट में पूरा वो मैंने मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है जो मुझे अपने कस्टमर्स को भेजना है। आप कैसे टेम्पलेट आप क्रिएट कर सकते हैं, कैसे वो टेम्पलेट आप देख सकते हैं, इसके लिए मैं आपको लेके चलता हूं मेरे WhatsApp क्लाउड एपीआई के अकाउंट पे। तो देखिए ये है मेरा WhatsApp क्लाउड एपीआई का अकाउंट, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया है। जैसे मैंने स्क्रॉल डाउन करा है नीचे तो आप देख सकते हैं सेंड मैसेजेस विद एपीआई यहाँ पे लिखा हुआ है। आपको यहाँ पे एक हाइपर लिंक दिख रहा होगा एपीआई सेटअप पे। इस हाइपर लिंक पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो आप पहुंच जाएंगे WhatsApp मैनेजर पे और यहाँ पे आप टेम्पलेट्स नई क्रिएट भी कर सकते हैं और अपनी पुरानी टेम्पलेट्स यहाँ पे देख भी सकते हैं। तो देखिए मैंने यहाँ पे एक टेम्पलेट क्रिएट करके रखी है जिसको मैंने नाम दिया लीड जनरेशन का।
अगर आपको नई टेम्पलेट क्रिएट करनी है तो सिंपली आपको क्लिक करना है क्रिएट टेम्पलेट पे और एक नई टेम्पलेट आप बड़ी आसानी से यहाँ पे बना सकते हैं। इसके लिए मैंने अलग से एक वीडियो क्रिएट करके रखा है कि कैसे आप टेम्पलेट बना सकते हैं, तो वो वीडियो आप जरूर देख सकते हैं मदद के लिए, जिससे आप सीख सकते हैं कि कैसे आप WhatsApp क्लाउड एपीआई पे नई टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। पर अभी मैंने यहाँ पे एक नई टेम्पलेट क्रिएट करके रखी है जिसको मैंने नाम दिया लीड जनरेशन का। तो ये टेम्पलेट मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ। तो देखिए इस तरीके का यहाँ पे मैंने एक मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है जो मैं अपने कस्टमर्स को, अपने लीड्स को भेजना चाहता हूँ जब भी मुझे एक नई लीड रिसीव होती है Facebook Lead Ads से। तो देखिए हेलो के बाद मैंने यहाँ पे एक वेरिएबल लगाया। अभी जो वेरिएबल्स होते हैं इनकी जो वैल्यूज हैं ये ऑटोमेटिकली चेंज हो जाती हैं जब भी नेक्स्ट टाइम हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा। अभी जो वेरिएबल की वैल्यू है ये हमको फिल करनी पड़ेगी Pabbly Connect के ऑटोमेशन वर्कफ्लो में। अभी देखिए ये जो पूरा मैसेज है ये मैसेज मैं भेजना चाहता हूँ अपने लीड को कि thank you for showing interest in our lead generation company, regards Craft Leads. इस तरीके का एक मैसेज मैं भेजना चाहता हूँ अपने लीड्स को। अब चलते हैं हम Pabbly Connect पे और देखिए यही टेम्पलेट मैंने यहाँ पे चूज कर लिया जिसका नाम है लीड जनरेशन। लैंग्वेज कोड भी हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है, टेम्पलेट आईडी भी हमारे सिस्टम ने ऑटोमेटिकली डिटेक्ट कर लिया है। अब आता है रेसिपिएंट मोबाइल नंबर, मतलब उस पर्सन का फोन नंबर हमको यहाँ पे फिल करना है जिसको हम एक WhatsApp मैसेज भेजना चाहते हैं। तो देखिए ये जो नंबर है इसको हम फिल करेंगे मैपिंग की मदद से। मैपिंग का मतलब ये होता है कि जो रिस्पॉन्स हमको मिला है हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन से, मतलब Facebook Lead Ads से, उसी रिस्पॉन्स का यूज मैं यहाँ पे कर लूंगा, वो भी विदाउट मैनुअली टाइप करके। इस प्रोसेस को हम कहते हैं मैपिंग। देखिए मैपिंग कैसे की जाती है, जैसे आप इस फील्ड पे क्लिक करेंगे तो Facebook Lead Ads जो कि आपकी ट्रिगर एप्लीकेशन थी, जो कि आपकी प्रीवियस स्टेप थी, वो आपको यहाँ पे दिख रही होगी। इसके ड्रॉप डाउन पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो जो भी रिस्पॉन्स आपको मिला था आपके ट्रिगर एप्लीकेशन से, वो पूरा रिस्पॉन्स आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, यूज करूंगा मैपिंग का, और जो कॉन्टैक्ट नंबर है लीड का उसको यहाँ पे मैं मैप कर दूंगा कुछ इस तरीके से। इसके बाद आती है बॉडी फील्ड। अभी जब बॉडी फील्ड में जो वेरिएबल आपने ऐड किया था अपने टेम्पलेट में, आप देख सकते हैं ये जो वेरिएबल आपने ऐड किया था इसकी वैल्यू आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो देखिए यहाँ पे मैं क्या फिल करना चाहता हूँ, हेलो के बाद यहाँ पे मैं ऐड करना चाहता हूँ अपनी लीड का नेम। तो ये जो वेरिएबल है इसकी वैल्यू हमेशा चेंज होती रहेंगी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। तो हेलो के बाद यहाँ पे मैं ऐड करूंगा अपनी लीड का नेम। तो वापस जाएंगे हम Pabbly Connect पे, वापस यूज करेंगे हम मैपिंग का, और जो हमारी लीड का फुल नेम था वो नेम मैंने यहाँ पे मैप कर दिया है कुछ इस तरीके से। अब आपके मन में एक सवाल तो जरूर आ रहा होगा कि मैपिंग का मतलब होता क्या है, इसका यूज यहाँ पे मैं क्यों कर रहा हूँ। तो देखिए मैपिंग इसलिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप होती है क्योंकि जब भी हमारा वर्कफ्लो रन करेगा तो जो भी डेटा मैंने यहाँ पे मैप किया है ये डेटा ऑटोमेटिकली नए डेटा से चेंज हो जाएगा। आसान शब्दों में मैं आपको समझाता हूँ। जब भी आपको फेसबुक से नेक्स्ट टाइम कोई नई लीड रिसीव होगी आपके पेज के लिए, आपकी लीड जनरेशन कंपनी के लिए, तो ऑटोमेटिकली वो जो नई लीड का कॉन्टैक्ट नंबर है वो यहाँ पे आके ऐड हो जाएगा, जो लीड का नेम है वो यहाँ पे आके ऐड हो जाएगा, और ऑटोमेटिकली फिर क्या होगा, सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा। इसलिए मैंने यहाँ पे यूज़ किया है मैपिंग का, क्योंकि अगर हम यहाँ पे ये डेटा कुछ इस तरीके से मतलब मैनुअली टाइप कर देते तो ये डेटा रहता हमेशा स्टैटिक का परमानेंट, फिर हमारा ऑटोमेशन वर्कफ्लो काम नहीं करता।
इसलिए मैंने यहाँ पे यूज किया है मैपिंग का। अब देखिए जैसे मैं save and send test request के बटन पे क्लिक करूंगा तो ऑटोमेटिकली सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा, वो भी इसी टेम्पलेट पे। तो क्लिक करते हैं हम save and send test request की बटन पे और देखिए हमको यहाँ पे एपीआई रिस्पॉन्स रिसीव हो चुका है। इसका मतलब सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज जा चुका है। तो चेक करते हैं हम हमारी लीड का WhatsApp अकाउंट और देखिए यहाँ पे हमको एक नया मैसेज रिसीव हुआ है, तो उसको हम करते हैं ओपन और देखिए हेलो के बाद जो वेरिएबल था उसमें जो यूजर का नेम है, जो लीड का नेम है, वो ऐड हो चुका है, hello demo user, thank you for showing interest in our lead generation company, we are excited to help drive your business forward, regards craft leads. अब देख सकते हैं यहाँ पे हमको एक मैसेज रिसीव हो चुका है। इसका मतलब जो ऑटोमेशन हमने सेटअप किया Pabbly Connect में इन दोनों एप्लीकेशंस के बीच में, वो बिल्कुल सही से काम कर रहा है। सिंपली दो स्टेप में हमने पूरा ऑटोमेशन बना दिया जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। जैसे अब आपको Facebook Lead Ads से कोई नई लीड रिसीव होगी, इंस्टेंटली आपका वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से। तो आइए चेक करते हैं इस ऑटोमेशन को हम रियल टाइम में। वापस चलते हैं हम Facebook Lead Ads पे और जो फॉर्म मैंने क्रिएट किया था फिर से उस फॉर्म को यहाँ पे मैं फिल करता हूँ लीड एड्स टेस्टिंग टूल की मदद से। और इस बार जो डिटेल्स है वो मैंने यहाँ पे चेंज कर दी है। लीड का जो फर्स्ट नेम है वो है टेस्टिंग, लास्ट नेम है एडमिन। यह है लीड की mail ID admin at the rate Pabblytudes dot com, यह है लीड का कॉन्टैक्ट नंबर। जैसे मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूंगा, सबमिट पे क्लिक करूंगा, फिर से यहाँ पे एक नई लीड जनरेट होगी, इंस्टेंटली हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर होगा और ऑटोमेटिकली क्या होगा, सेम लीड को एक WhatsApp मैसेज रिसीव हो जाएगा WhatsApp क्लाउड एपीआई की मदद से। तो चलते हैं हम WhatsApp के अकाउंट पे और डायरेक्टली वहां पे हम चेक करते हैं क्या वहां पे हमको कोई नया मैसेज रिसीव हुआ या नहीं, क्योंकि यहाँ से एक नई लीड जनरेट हो चुकी है। तो चलते हैं हम उस लीड के WhatsApp अकाउंट पे और वेट करते हैं हम रिस्पॉन्स का। तो आप देखेंगे ऑटोमेटिकली क्या होगा, यहाँ पे एक नया मैसेज हमको रिसीव हो जाएगा। और देखिए हमको यहाँ पे मैसेज रिसीव हो चुका है। हेलो के बाद जो नेम था लीड का वो यहाँ पे अपडेट हो चुका है। आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है टेस्टिंग एडमिन और बाकी का पूरा मैसेज सेम टू सेम है, केवल जो नेम है वो यहाँ पे चेंज हो चुका है। इसका मतलब जो हमारा वर्कफ्लो है बिल्कुल सही से काम कर रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया केवल दो स्टेप का वर्कफ्लो जो वर्क करेगा इंस्टेंटली। तो अगर आप भी इस वर्कफ्लो का यूज करना चाहते हैं और अपनी लीड जनरेशन कंपनी को और ज्यादा मार्केट करना चाहते हैं तो आप यूज कर सकते हैं इस वर्कफ्लो का। और इस वर्कफ्लो का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा, जहां आप इसे बड़ी आसानी से कर सकते हैं इस्तेमाल। सिर्फ यही नहीं दोस्तों, आप और भी एप्लीकेशंस को कनेक्ट कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से और अपना मनपसंद इंटीग्रेशन बना सकते हैं। अगर आपको कोई क्वेरीज है, कोई डाउट्स है, तो आप जा सकते हैं forum dot Pabbly dot com पर, आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पर। अगर आपको कोई प्राइसिंग रिलेटेड इशू है तो आप जा सकते हैं इस लिंक पर। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। So thank you for watching this video.